दोनों यानी semester 2 और semester 4 दोनों के ही नोट्स अपलोड किए जा रहे हैं। हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो आज की जो वीडियो होने वाली है वो है semester 4 SOL वाले स्टूडेंट की बात करेंगे, जो SOL के स्टूडेंट हैं और वो बच्चे हैं सर सेमेस्टर नंबर 4 में। और सेमेस्टर नंबर 4 के अंदर देखा जाए तो हमारा पेपर एक है sir, that is cost account. चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, मैं दोनों की ही बात कर रहा हूँ। सब्जेक्ट का नाम है कॉस्ट अकाउंट। अब मैंने बहुत बार study plan बताया हुआ है और बहुत बार मैंने क्वेश्चंस भी बताए हुए हैं कि ये ये कर लो। अब पीछे वीडियो को देखोगे तो मिल जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बोला भैया आप कॉस्ट शीट कर लो, कॉस्ट शीट के बाद सीआरएस कर लो, कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट कर लो, प्रोसेस कर लो, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ थोड़ा सा। इसके बाद मटेरियल कर लो भाई, आप कॉन्ट्रैक्ट कर लो भाई, आप ओवरहेड कर लो, आप मशीन आवर रेट कर लो, आप सर्विस कॉस्ट कर लो। ये कुछ चैप्टर्स बताएं इस तरीके से कौन से चैप्टर कैसे करने चाहिए। लेकिन पेपर जो है अभी तक आपके 4 पेपर हो चुके हैं सर। किसके किसके? रेगुलर वालों के हो चुके हैं, प्रोग्राम वालों के हो चुके हैं, एनसीडब्ल्यू यानी रेगुलर में प्रोग्राम के हो चुके हैं और ऑनर्स के हो चुके हैं, और एनसी वेब के भी हो चुके हैं और सीबीसीएस के भी हो चुके हैं। तो पहली बात, इस बात को ध्यान रखिएगा कि जो पेपर में क्वेश्चंस आ चुका है तो सेम क्वेश्चन तो रिपीट नहीं होगा कभी भी, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। और जो थ्योरी आ चुके हैं वो थ्योरी भी सेम बहुत कम ही रिपीट होगा, नहीं होगा। तो इसलिए मैंने अब क्या किया है आप सभी स्टूडेंट के लिए, मैंने कोशिश करा है कि कॉस्ट अकाउंट के चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूं। कॉस्ट अकाउंट के चैप्टर वाइज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूं जिसको आप प्रैक्टिस करके और वो क्वेश्चंस को हटा दिए जो कि पेपर में नहीं आएंगे, पेपर में आने के चांसेस ना के बराबर है। ऐसा नहीं है कि जो आपने पढ़ा है उसको भूल जाना है, जो मैं बता रहा हूं उसको पढ़ना है और उसको थोड़ा सा ज्यादा फोकस कर लेना है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 12 दिन बचे हैं। तो 12 दिन में भी आप तैयारी कैसे करना है नहीं करना है, मैं कुछ क्वेश्चंस दूंगा और उस क्वेश्चंस को आपको प्रैक्टिस करोगे तो इजीली आपका हो जाएगा। सर पास होने के लिए कुछ बच्चे वेट कर रहे होंगे, पास होने के लिए आपको एक करना है कॉस्ट शीट, एक करना है सीआरएस। इन दोनों में से आपके क्वेश्चंस लगभग लगभग 25 नंबर का पूछा जाएगा। और एक करना है आपको मटेरियल, इसमें से भी आपका 19 नंबर का क्वेश्चन, अगर ये चैप्टर भी कर लेते हैं तो पासिंग क्राइटेरिया के पास पहुंच जाते हैं, तीन से चार चैप्टर। मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊंगा study plan को फिर से लेके, लेकिन अभी मुझे अनाउंसमेंट करना था semester 4, और चाहे बच्चा semester 2 का भी है ना, semester 2 का जैसे कॉर्पोरेट अकाउंट उसके भी क्वेश्चंस, तो मैं एक बार दिखा दूं कैसे क्वेश्चंस कर रहे हैं। जैसे कि मैंने ये कॉस्ट का कर रखा है, कॉस्ट के अंदर क्वेश्चंस डाल दिए और उसके इनफैक्ट सॉल्यूशन। सर ये क्वेश्चन कौन से हैं? सर ये किताब के ही क्वेश्चंस हैं, और जो उसके अंदर से अच्छे क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में आने के चांसेस थे उन क्वेश्चन को मार्क किया है। तो ये पूरे हर चैप्टर में से ज्यादा नहीं, पांच क्वेश्चन, सात क्वेश्चन, दस क्वेश्चन हर चैप्टर में से निकाले हैं, जिसको करने के बाद आपको पूरा का पूरा चैप्टर का बड़े अच्छे से नॉलेज हो जाता है। तो बस मुझे आपको यही बताना था। आप सभी का डेट शीट मैंने ये दिखा दिया। सर ये पीडीएफ कहाँ से मिलेगा? तो सबसे पहले तो चैनल को देखिए सब्सक्राइब कर लीजिए, आप कर नहीं रहे सब्सक्राइब चैनल को। पीडीएफ एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, एप्लीकेशन के अंदर साइड में फ्री स्टडी मटेरियल का मिलेगा आपको कॉलम। एप्लीकेशन में जैसे ही जाएंगे तो साइड में आपको फ्री स्टडी मटेरियल का कॉलम मिल जाता है। यहाँ पे, यहाँ पे फ्री स्टडी मटेरियल, इसके अंदर आपको मिल जाएंगे सारे क्वेश्चंस, कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट या most expected questions के नाम से आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा, जिसके लिए कोई भी पैसे देने की आपको आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल फ्री है। अब रहा बात बच्चे, जिन बच्चों ने अभी तक स्टडी स्टार्ट नहीं करा उनके लिए कोर्स मैंने बता रखा है कि भैया फोर डबल नाइन का कोर्स है, जिसके अंदर आ, दो कोर्सेस आ रहे हैं आपके, एक कॉस्ट का आपको दे दिया जाएगा, एक आईबी इंटरनेशनल बिजनेस का कोर्स दे दिया जाएगा, वो ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अंदर कुछ चीजें हैं जो कि बेनिफिट आपको मिल सकता है, जैसे लाइव क्लासेस, जैसे कि आपको पर्सनल डाउट अटेंशन, जिसको लगता है वो ज्वाइन कर सकता है, जिसको नहीं लगता यूट्यूब पे तो देखो मैं क्लासेस डाल ही रहा हूँ, बस यूट्यूब को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पे मिलते रहे। देखो मैं आपके लिए काफी मेहनत कर रहा हूँ, तो आपको भी कुछ ना कुछ तो उसके हिसाब से करना पड़ेगा। मैंने तो देखो क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के निकाल दिए, मेहनत आपको थोड़ा और करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन है, मैं अभी पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और ऐसे ही कॉर्पोरेट अकाउंट और कॉस्ट अकाउंट दोनों, यानी semester 2 और semester 4 दोनों के ही नोट्स अपलोड किए जा रहे हैं। Thank you so much.